नमस्कार प्यारे साथियों, NANAK CLASSES SHIV SIR YouTube channel पे आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक पुरानी यादें ताज़ा, यानी अब राजस्थान के अंदर नए सोलहवीं विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। उस चुनाव के मद्देनजर रखते हुए हम पिछली एक से लेकर पंद्रह विधानसभाओं की चर्चा कर रहे हैं और जिसमें हम पहुंच चुके हैं आज चौथी विधानसभा पढ़ेंगे। पहली, दूसरी, तीसरी, उसमें जो भी इंपॉर्टेंट था, कौन मुख्यमंत्री बना, किसके काल में कौन से विपक्ष के नेता थे, कौन हटे, वो सारी चर्चा हमने की थी। तो आज की क्लास में हम चौथी विधानसभा की चर्चा करेंगे। चौथी विधानसभा गठित हुई उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर तक। सामान्यतः कार्यकाल विधानसभा का होता है पांच वर्ष, लेकिन समय से पूर्व भी भंग हो जाती है। तो विधानसभा के लिए आम चुनाव, प्रोटेम स्पीकर, विधानसभा अध्यक्ष, किसमें राज्य मंत्री और संसदीय सचिव पद की व्यवस्था हुई और बरकतुल्ला खां इसमें मुख्यमंत्री बने। पूरी चर्चा करेंगे। सारे विद्यार्थी नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, NANAK CLASSES SHIV SIR नाम से है, ताकि सारी अपडेट आपको मिलती रहे। देखो, सबसे पहले चौथी विधानसभा उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर। हमने पहली विधानसभा पढ़ी उन्नीस सौ बावन से लेकर सत्तावन तक, फर्स्ट विधानसभा। फिर हमने सेकंड पढ़ी उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर बासठ तक। तीसरी हमने पढ़ी उन्नीस सौ बासठ से लेकर और सड़सठ तक। अब चौथी विधानसभा आती है उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ बहत्तर। पहली विधानसभा में हमें क्या पढ़ा? हमने ये पढ़ा कि एक सौ साठ सीटों पे चुनाव हुए। दूसरी में हमने पढ़ा एक सौ छिहत्तर पे हुए, पढ़े थे ना। तीसरी में फिर एक सौ छिहत्तर सीटों पे चुनाव। अब चौथी पर है एक सौ चौरासी। ये प्रश्न बहुत बार पेपर में आता है। एक सौ चौरासी सीटों पे चुनाव हुए, महिलाएं निर्वाचित हुई आठ, प्रथम बैठक हुई तीन मई उन्नीस सौ सड़सठ। हालांकि प्रथम बैठक वगैरह एग्जाम में नहीं पूछे जाते, एग्जामिनर अगर गहराई से पूछेगा तो आपको पूछेगा कि चौथी विधान यानी किस विधानसभा में सदस्य संख्या बढ़कर एक सौ चौरासी होगी थी चौथी। चुनाव के परिणाम क्या निकले? शुरुआती चुनाव के परिणाम यही था कि कांग्रेस की सरकार बनती थी। कांग्रेस को नवासी सीट मिली, स्वतंत्र पार्टी को अड़तालीस सीट मिली और भारतीय जनसंघ को बाईस सीटें मिली। यानी भारतीय जनता पार्टी धीरे धीरे उभर कर आ रही थी। इस चुनाव में कांग्रेस पहली बार बहुमत जुटा नहीं जुटा पाई। लगभग बहुमत मिलता था, लेकिन अब जैसे अब अपने राजस्थान विधानसभा के जो चुनाव होंगे उसमें सीटें कितनी है? दो सौ, और जिस पार्टी को एक सौ एक सीट आ गई उसकी सरकार यानी को क्या मिलेगा? बहुमत। बहुमत के लिए कितनी चाहिए? एक सौ एक सीटें। हालांकि गठबंधन होके आजकल सरकारें बन जाती है। तो इस चुनाव में कांग्रेस पहली बार बहुमत नहीं जुटा पाई और स्वतंत्र पार्टी और भारतीय जनसंघ पार्टी का वर्चस्व बढ़ गया। ये स्वतंत्र पार्टी जो मैंने आपको बताई थी ना कि गायत्री देवी के द्वारा मान सिंह, जो मान सिंह द्वितीय की पत्नी थी, उनके द्वारा शुरू की गई भारतीय जनसंघ, जो आज जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पचास को हुई थी।
अध्यक्ष, इस चौथी विधानसभा में अध्यक्ष थे निरंजन नाथ आचार्य। कौन थे? निरंजन नाथ आचार्य। और ये सारे प्रश्न मैं आपको जो रोज डेली की क्लास आ रही है अपनी आठ बजे करंट की, उसमें यस्टरडे और नेक्स्ट डोज में दे रहा हूँ, तो वहां भी आपका अध्ययन हो रहा है। उपाध्यक्ष पूनम चंद बिश्नोई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उपाध्यक्ष, अध्यक्ष, प्रोटेम स्पीकर वगैरह सब इनके पास पद थे। विपक्ष के नेता कौन रहे? विपक्ष या प्रतिपक्ष के नेता जो बड़ी पार्टी होती है उसका नेता होता है महारावल लक्ष्मण सिंह। कल मैंने जब तीसरी विधानसभा आपको करवाई तो मैंने बताया सबसे ज्यादा बार महारावल लक्ष्मण सिंह विपक्ष के नेता रहे, रिकॉर्ड चार बार। मुख्यमंत्री कौन बने? मोहनलाल सुखाड़िया। क्योंकि इकहत्तर तक, ये कहां तक है? बहत्तर। इकहत्तर तक मोहनलाल सुखाड़िया मुख्यमंत्री थे, उसके बाद बरकतुल्ला खां। और पीछे अभी सीएटी में क्वेश्चन आया था कि मोहनलाल सुखाड़िया के बाद राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन बने? बरकतुल्ला खां। फिर देखो, डूंगरपुर महारावल लक्ष्मण सिंह के नेतृत्व में सरकार बनाने का दावा पेश किया गया, लेकिन केंद्र सरकार ने पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा दिया तेरह मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ। आज सुबह करंट की क्लास में मेरे ये क्वेश्चन पूछे गए हैं और आपने बहुत सारे विद्यार्थियों ने जवाब भी दिए हो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कांग्रेस को कोई बहुमत नहीं मिला। कांग्रेस को जब बहुमत नहीं मिला, सिर्फ नवासी सीटें मिली, तो कंडीशन ये आ गई कि स्वतंत्र पार्टी और जनता यानी संघ, ये दोनों आपस में मिल गए और इन्होंने कोशिश की सरकार बनाने की, लेकिन वो भी पार नहीं पा पाए। तो क्या हुआ कि राष्ट्रपति शासन लग गया। कब से कब तक? तेरह मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ तक राजस्थान में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा, यानी संविधान का अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग हुआ। उस समय हमारे राजस्थान के राज्यपाल थे संपूर्णानंद। एक सविवेकीय शक्ति होती है ये राज्यपाल के पास कि वो राष्ट्रपति आपातकाल लगाता है और उसके पास पावर आ जाती है। प्लस उस समय मुख्यमंत्री पूछे तो मोहनलाल सुखाड़िया थे। तो ही प्रश्न एग्जाम में पूछे हैं। तो राष्ट्रपति शासन के कारण मोहनलाल सुखाड़िया बहुमत प्राप्त करने में असफल रहे, बहुमत प्राप्त करने में असफल रहे। और नौ जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर को मोहनलाल सुखाड़िया ने इस्तीफा लेकर बरकतुल्ला खां को मुख्यमंत्री बना दिया गया। बरकतुल्ला खां की अगर खासियत देखें तो क्या रही? बरकतुल्ला खां राजस्थान के प्रथम अल्पसंख्यक, प्रथम अल्पसंख्यक कहो या प्रथम मुस्लिम मुख्यमंत्री बने और पद पे रहते हुए मृत्यु को प्राप्त भी हुआ। अब इससे क्या हुआ? त्रिशंकु विधानसभा बनी, किसी को भी स्पष्ट बहुमत नहीं मिला, जनसंघ न स्वतंत्र पार्टी न कांग्रेस। उन्नीस सौ सड़सठ में राजस्थान के राज्य मंत्री परिषद में राज्य मंत्री और संसदीय सचिव पद की व्यवस्था शुरू। बहुत इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न पेपर में आता है, या तो सन पूछा जाता है उन्नीस सौ सड़सठ यह पूछा जाता है राजस्थान विधानसभा की कौन सी विधानसभा थी जिसमें संसदीय सचिव पद प्रणाली पद शुरू हो गया था? चौथी। और इनकी नियुक्ति इनकी नियुक्ति करता है मुख्यमंत्री। अभी रीट लेवल फ़र्स्ट में ये प्रश्न आया था, उत्तर सारे करके आ जाते हैं राज्यपाल। कौन है? मुख्यमंत्री नियुक्ति करता है। उन्नीस सौ सड़सठ में राज्य मंत्री परिषद में राज्य मंत्री यानी संसदीय जो सचिव होते हैं उन्हें एक नीचे राज्य मंत्री का दर्जा दिया जाता है। ठीक है, ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये चौथी विधानसभा की चर्चा, ठीक है, चौथी विधानसभा की चर्चा है। बाकी NANAK CLASSES App में सारी टेस्ट सीरीज चल रही है, जितनी भी टेस्ट सीरीज है टॉपिक वाइज आप टेस्ट सीरीज लेके अध्ययन कर सकते हो। ये क्वेश्चन भी आपके द्वारा डाले गए। अब चर्चा करेंगे, ठीक है, चार विधानसभा हो चुकी है, अगले वीडियो में आपको मिलेगी पांचवीं विधानसभा। तब तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे।